खनन विभाग की मिली भकत से संभल जिले में अवैद खनन का बड़ा खेल जी हाँ जनपत संभल में खनन माफियाओं के हौसले बुलंद किसानों की खेती की जमीन में रातो रात खनन कर दिया गया तालाब 20 विगा से जादा जमीन में 15 फिट तक मिट्टी की खुदाई कर दी गई अवैद खनन का बड़ा खेल किसानों के मना करने के बावजूद भी दबगई पर बल कर रातो रात खनन करते रहे माफिया ग्रामिनों का आरोख खनन अधिकारी से शिकायत के बावजूद नहीं हुई कोई सुनवाई ग्रामिनों की सूचना पर भाज यूमो के जिलाध्यक्ष ने मौके पर पहुँचकर अवैद खनन को लेकर किया जम कर हंगामा हंगामे के बाद जेसी भी मशीने और डंपर लेकर फरार हुए खनन माफिया अवैद खनन की सूचना देने के तीन घंटे बाद मौके पर पहुँचे खनन अधिकारी सुरेंद्र लाकाडा भाज यूमो जिलाध्यक्ष ने खनन अधिकारी के सामने हंगामा कर सुनाई जम कर खरी खोटी सदर कोतावली इलाके के विचोनी गाओं में जंगल का मामला शाम होते ही शहर की चारो दिशाओं में सडक पर दोड़ते हुए दिखते हैं मिट्टी से भरे हुए डंपर वाट एक्टर और बालू खना दिन भाएर 20-50 एक्टर पूरे जंगद में भागे करते हैं क्या मामला है अभी ऐसा है कि एक कदेश आया हुआ है सासन से कि सदानल मिट्टी का रोल्ती जीरो कर दिया गया है मिट्टी जीरो कर दिया तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं सब्सक्राइब कर दिया है कि सदार्ण मिट्टी के जो हम राजसों लेते थे 30 रुपय परती गनमेटा अब सीधी सीधे जीरो हो गया रहे है जो थेकेदार घंडर अपने अपने लग कराते हैं तो फिलातों अपना भागा पर रांघ भी प्रिया तक कि अपना बेच रहा है हमारे तरफ से ही होती है कि कभी कबाद ज्याज़ सिगाइट आती तो हम लोग करवाई कर देते हैं मामला बस यह था कि वहां पर जो खनन हो रहा था कुछ लोग खनन किये थे तो उसमें डंफर पकड़ा गया है उसके जैसीबी से खुदाई हो रही थी इसलिए डंफर क्या था यह पुड़ा मामला बताई है यह पहला खनन मैंने नहीं पकड़ा है चादोसी उधानसभा छेत्र में बहुत बड़ा खनन हो रहा है लगबग 2000 बीगा जमीन जो आपने रिकॉर्ड गया यहां 15-20 पिट उससे भी ज्यादा खुदान वहां हो चुका है यह सारा अधिकारी सरकार की छबी को धुमिल करने का काम कर रहे हैं लेकिन हम लोग भी भारते जन्ता पार्टी के कार करता है कोई भी गलत काम किसी भी प्रकार से नहीं होने देंगे और जो इस प्रकार के अधिकारी हैं सरकार की मनशा के खिलाब काम कर रहे हैं उनको किसी भी प्रक से जनपत संबल में नहीं रहने दिया जाएगा हम अपने जो संगठन है और सरकार के उच्छ अपने सरकार को अफगत कराएंगे कि इस प्रकार की करणाली करने वाले अधिकारियों को सस्पेंड किया जाना चाहिए इनके बुरुद कड़ी से कड़ी कारवाई की जानी अधिकारियों के सप्रतम ऐसे अधिकारियों के बुरुद कड़ी कानूनी करवाई होनी चाहिए